हेलो हेलो स्टूडेंट्स, हम जो है फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। आई होप आपको अच्छे से समझ आया होगा। <clears throat> अब आप उस चैप्टर की एक्सरसाइज, उस चैप्टर को अच्छे से रीड कर सकते हैं, उसकी एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर को लर्न करके उसे अपने घर पे रफ नोटबुक पर उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। Now our first chapter is health and hygiene. We will start this chapter and this chapter is for class fifth. Health and hygiene. Health यानी स्वास्थ्य, हाइजीन मीन्स सफाई। It is rightly said, first paragraph हम रीड करेंगे, आप अपनी बुक को अपने साथ लेकर बैठेंगे। It is rightly said health is wealth. किसी ने सही कहा है कि हेल्थ इज़ वेल्थ यानी स्वास्थ्य ही धन है। Only a healthy person can work properly and earn wealth. एक हेल्दी पर्सन ही अच्छे से वर्क कर सकता है। Thus a healthy person can lead good long and prosperous life. अगर आप हेल्दी हैं तो आप अपनी लाइफ को अच्छे से, आप अपनी, आपकी जो लाइफ है वो अच्छी रहेगी, अच्छा फील करेंगे आप। टू स्टे हेल्दी, अब हेल्दी रहने के लिए हमें किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। We stay we to stay healthy we need to take care of each and every part of our body. हमें अपनी बॉडी के हर एक पार्ट की अच्छे से देखभाल करनी चाहिए। Let us discuss one by one. अब हम इसे एक एक करके जो है वो डिस्कस करेंगे कि कैसे हमें अपने बॉडी के हर एक पार्ट की जो है वो देखभाल करनी चाहिए। सबसे पहले आते हैं सेंस ऑर्गन्स। सेंस ऑर्गन्स क्या होते हैं, हम ऑलरेडी इनके बारे में पढ़ चुके हैं, आप बार बार सुनते होंगे सेंस ऑर्गन के बारे में। ये एक डेलिकेट ऑर्गन है और ये हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। अब सेंस ऑर्गन होते क्या हैं? सेंस ऑर्गन्स वो ऑर्गन है जिसकी वजह से हम देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, टेस्ट कर पा रहे हैं, नोज़ की वजह से हम क्या करते हैं, स्मेल कर पा रहे हैं। तो हमारी बॉडी में पांच सेंस ऑर्गन है, यानी we have five sense organ. कौन कौन से हैं वो? Eyes, ear, tongue, nose, skin. ये क्या है? हमारे सेंस ऑर्गन है। ये फाइव हैं। These organs are delicate and important. ये जो ऑर्गन है वो हमारे बहुत डेलिकेट हैं और इम्पॉर्टेंट हैं। क्यों क्यों कहते हैं कि सेंस ऑर्गन हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है? इम्पॉर्टेंट है, हमारी आइज़ हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, ईयर, टंग, नोज, स्किन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? इनकी वजह से हम देख सकते हैं, सुन सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, फील कर सकते हैं। तो ये सेंस ऑर्गन्स की वजह से हम ये सब कर पा रहे हैं। अगर इनमें से एक भी ऑर्गन हमारा नहीं होगा तो हमारी जो लाइफ है वो इनकम्प्लीट है। Without these sense organ, without these senses or even without any of them, our life is incomplete. So we should take special care of them. इसीलिए हमें इन सब की अच्छे से देखभाल करनी चाहिए।
आप <clears throat> आप खुद सोचो, अगर आपकी आइज़ नहीं होगी तो क्या आप देख पाओगे? अगर आप देख नहीं पाओगे तो क्या आपकी लाइफ कंप्लीट है? आप अच्छे से अपनी लाइफ में सरवाइव कर पाएँगे? बिल्कुल भी नहीं। हमारे ईयर नहीं होंगे, हम सुन नहीं पाएँगे तो क्या हम सरवाइव कर पाएँगे? नहीं, हमें कितनी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ेगा, फेस करनी पड़ेंगी हमें अपनी लाइफ में कितनी डिफ़िकल्टीज़ फेस करनी पड़ेंगी। इसीलिए हमें अपनी जो ऑर्गन्स हैं उनकी अच्छे से देखभाल करनी चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे स्किन की। Skin is the outer most covering of our body. आप देखेंगे अपनी बॉडी में सबसे ज़्यादा पार्ट जो है वो आपको कौन सा दिख, दिखने में आएगा? स्किन। स्किन सबसे ज़्यादा पार्ट आपको जो है वो विजिबल है कि हमारी बॉडी में स्किन ही नज़र आ रही है हमें। Skin is the outer most covering of our body. Skin ने क्या कर रखा है? स्किन ने हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट किया हुआ है। इंटरनल ऑर्गन्स वो ऑर्गन्स जो हमारी बॉडी के अंदर हैं। ये ऑर्गन्स तो जो सेंस ऑर्गन है वो तो हमें विजिबल है, हमारी eyes, nose, ear, tongue visible हैं, तो ये हमारे क्या हो गए? एक्सटर्नल ऑर्गन्स। अब जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उन्हें कौन प्रोटेक्ट कर रहा है? हमारी skin. The skin help us to feel cold, hot, rough, smooth, sharp things. क्या कर सकते हैं हम स्किन की वजह से? हम किसी भी ठंडी चीज़ को, hot, rough, smooth, sharp surface को, किसी भी चीज़ को क्या कर सकते हैं हम? फील कर सकते हैं कि अगर हमने किसी गर्म कप को होल्ड किया तो हमें वो पता चल जाएगा कि वो कप क्या है, हॉट, गर्म है। तो वो हमें किसकी वजह से पता चल रहा है? हमारी स्किन की वजह से। Hence it save our body from injury. जैसे मैंने आपको बताया कि स्किन जो है हमारी बॉडी को कोई भी इंजरी होने से बचाती है, प्रोटेक्ट करती है। We should keep our skin clean to keep it free from germs. अब अब हमें क्या करना चाहिए? हमें अपनी स्किन को क्लीन करके रखना चाहिए ताकि जो हमारी बॉडी है वो जर्म्स फ्री रह सके। अब क्लीन करने के लिए हमें अपनी बॉडी पे मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगानी चाहिए। कोई भी क्रैक हो गए हैं, कोई कट लग गया है, घाव हो गए हैं, wounds means, even our sweat contain some salt. या और हमारी बॉडी में आप देखेंगे हमें पसीना आ रहा है, उसमें कुछ सॉल्ट भी होता है। हमारी बॉडी में से जो वेस्ट है वो हमारी बॉडी में से बाहर निकल रहा है, किसके थ्रू? पसीना यानी स्वेट के through. And we should get rid of this to avoid bad smell and germs. और हमें क्या होती है, जब हमारी बॉडी में पसीना आना शुरू होता है तो क्या होता है, उसके साथ जर्म्स होते हैं और हमारी बॉडी में से वेस्ट जो है वो बाहर निकल रहा हो रहा है, तो उसकी वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी में से स्मेल आने लग जाती है। We should use, तो इसीलिए हमें उस स्मेल से छुटकारा पाने के लिए, यानी रिड, रिड मतलब होता है छुटकारा, छुटकारा पाने के लिए हमें अच्छे साबुन का इस्तेमाल करना चाहिए, यानी we should use soap and apply moisture. और हमें अपनी बॉडी में मॉइस्चर लगाना चाहिए to keep the skin clean and smooth. हमें अपनी बॉडी को साफ़ रखना चाहिए।
It is very necessary to apply moisture in winter और विंटर में तो हमें ख़ास तौर पर मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगानी चाहिए ताकि जो हमारी बॉडी है वो मॉइस्ट रहे। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे अब हमारी आईज़, ईयर, नोज़ और टंग के बारे में कि हमें इनका ध्यान जो है वो कैसे रखना है। आपने स्किन का भी, आपने जो आज चैप्टर में पढ़ा है वो आप अपने डेली रूटीन में भी जो है इसको अप्लाई करेंगे कि हमें अपनी स्किन का जो है वो हमें कैस, किस तरह से हमें अपनी स्किन का ध्यान रखना चाहिए।